pitru paksha mein ना खरीदें यह पांच चीजें करोड़पति को भी कंगाल बना देती हैं। राधे राधे, हर हर महादेव, जय श्री कृष्णा, जय हो पितृदेव की। दोस्तों, हिंदू धर्म में pitru paksha का बहुत ही ज़्यादा खास महत्व होता है। ऐसा कहा जाता है जो व्यक्ति pitru paksha में इन चीज़ों को खरीद लेता है उसे बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, क्योंकि दोस्तों pitru paksha में बहुत सारे शुभ कार्य बिल्कुल भी नहीं किए जाते हैं। तो आपको भी भूलकर भी pitru paksha में इन चीज़ों को नहीं खरीदना चाहिए। और दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी देंगे कि pitru paksha में वह कौन से कार्य होते हैं जो किसी भी व्यक्ति को नहीं करने चाहिए, वरना उनके पितर उनसे नाराज हो जाएंगे और उनके जीवन में उन्हें बहुत सारा कष्ट देंगे। क्योंकि जब हमारे जीवन में पितर हमसे नाराज हो जाते हैं तो हमें पितर दोष लग जाता है, जिस वजह से हमें अपने जीवन में हर प्रकार की परेशानी का सामना करना पड़ता है। और दोस्तों, अगर हमारे जीवन में पितर दोष लग गया तो हमारे बने बनाए काम भी बिगड़ जाते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपके पितर आपसे प्रसन्न हों और वह आपसे नाराज न हों, तो आपको श्राद्ध के दिनों में, pitru paksha के दिनों में अपने पितरों के निमित्त पिंडदान तो अवश्य ही करना चाहिए, जिससे आपके pitru paksha आपसे खुश रहें और उनको तृप्ति मिल सके। ऐसा कहा जाता है कि pitru paksha के दौरान हमारे जो मृत पूर्वज होते हैं वह पितृलोक से हमसे मिलने के लिए धरती पर आते हैं और अपने परिजनों के बीच में रहकर वह अन्न और जल को बड़े ही प्रेम से ग्रहण करते हैं। pitru paksha की महत्वपूर्ण बातें बताते हुए स्वयं भगवान श्री कृष्ण ने भी कहा था कि पितृदेव हमारे घर में देवता के रूप में आते हैं, जो हमारे घर की रक्षा किसी कवच के समान करते हैं। ऐसे में जिन घरों में स्वयं पितृदेव खुश रहते हैं उस घर पर कभी भी कोई संकट भूल कर भी नहीं आता है, क्योंकि वह संकट आने से पहले ही पितृदेव उसे खुद के ऊपर हर लेते हैं। लेकिन अगर किसी घर में कोई पितृदोष लगा हुआ है या उनके पितृदेवता उनसे नाराज हैं, तो उस घर में हमेशा लड़ाई झगड़ा, ग्रह क्लेश, धन की परेशानी और घर में बीमारियां और बहुत सारी समस्याएं बनी रहती हैं। ऐसे घर में कुछ भी कभी भी मंगल नहीं होता। और यह जो pitru paksha के सोलह दिन होते हैं वह अपने पितरों को खुश करने के लिए होते हैं। इस pitru paksha में हर व्यक्ति अपने पितरों को बड़ी ही आसानी से खुश कर सकता है, लेकिन आपको कैसे पता लग सकता है कि आपके घर में पितृदोष है भी या नहीं? तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम इसी विषय में आपको बताएंगे। साथ ही आपको यह भी बताएंगे कि कैसे आप पता लगा सकते हैं कि आपके घर में पितृदोष है या नहीं, किस तरीके से आपको लक्षण दिखाई देंगे, साथ ही क्या-क्या उपाय आपको करने होंगे, इस वीडियो में हम आपको पूरी जानकारी देंगे। साथ ही हम आपको एक ऐसा कार्य भी बताएंगे जिसे आपको pitru paksha में जरूर ही करना चाहिए। अगर आप यह कार्य नहीं करते हैं तो आपके पितृ देवता आपसे बहुत ज़्यादा नाराज हो जाते हैं, जिस वजह से आपके घर में कंगाली छा जाती है, आपके घर परिवार में संकट आ जाता है, आपके जीवन की खुशियों को किसी की नज़र लग जाती है। दोस्तों, सबसे पहले हम आपको बता दें, यह जो भी जानकारी है हम आपको बताने वाले हैं, इसका उल्लेख शिव महापुराण में बड़े ही विस्तार से किया गया है। बस हम आपके सामने इसे आसान भाषा में रख रहे हैं। तो आइए जानते हैं इसे विस्तार से। श्राद्ध पक्ष यानी जो यह पितृ पक्ष की जब शुरुआत होती है तो जो भी हमारे पितृ देवता होते हैं या फिर जो हमारे पितृ होते हैं, जिन्हें हम पूर्वज भी कहते हैं, इन्हें पितृलोक से मृत्युलोक में भेजा जाता है और यह सर्वप्रथम हमारे घर में ही आते हैं। तो जो यह श्राद्ध पक्ष की शुरुआत हो रही है वह 17 सितंबर यानी कि मंगलवार से हो रही है और इसका समापन 2 अक्टूबर को हो जाएगा और इसी बीच में आपकी सारी तिथि आ जाएंगी, जैसे द्वितीय, तृतीय, चतुर्थी, पंचमी, प्रदोष एकादशी, सब कुछ हो जाएगा। ऐसे में जिन दिनों में आपके पितृ इस दुनिया को छोड़कर गए थे, उसी दिन पर आपको उनकी बड़ी ही सच्ची श्रद्धा से श्राद्ध करना है। अगर आपको तिथियां पता नहीं है तो आप उसे अमावस्या के दिन भी कर सकते हैं। तो इन सब में सबसे पहले हम आपको बताएंगे कि इन 16 दिनों में ऐसी कौन सी गलतियां होती हैं जो नहीं करनी चाहिए और कौन से उपाय हैं जो आपको अवश्य ही करने चाहिए, जिससे आपके पितृ देवता आपसे खुश रहेंगे और आपके हर एक परिवार के सदस्य की उन्नति होती रहेगी और आपके ऊपर पितरों का आशीर्वाद सदैव बना रहेगा। क्योंकि दोस्तों, यह पूरा खेल पितृदोष का ही होता है। आप सभी को बता दें कि पितृ पक्ष के इन दिनों में कुछ खास कार्य करने की मनाही होती है, यानी यह कार्य पितृ पक्ष में करना वर्जित माने जाते हैं। अगर आप गलती से भी इन कार्यों को कर देते हो तो आपसे पितृ नाराज हो जाते हैं, जिससे आपको बुरे परिणामों का सामना करना पड़ सकता है और आपका जीवन दुर्भाग्य में बदल सकता है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि पितृ पक्ष का महत्व क्या है और पितृ पक्ष में कौन से कार्य भूल कर भी नहीं करने चाहिए। पितृ पक्ष के दौरान हमें कुछ नियमों का पालन आवश्यक ही करना चाहिए, जैसे पितृ पक्ष के दौरान भूल कर भी दाढ़ी के बाल नहीं कटवाने चाहिए, बड़े बुजुर्गों से बहस नहीं करनी चाहिए। इसके साथ ही कुछ ऐसी वस्तुएं भी होती हैं जिनको Pitru paksha के दौरान भूलकर भी नहीं खरीदना चाहिए, क्योंकि यह बिल्कुल भी सही नहीं माना जाता है। चीज़ों को खरीदने से पितर नाराज हो जाते हैं। चलिए जान लेते हैं उन वस्तुओं के बारे में, लेकिन उससे पहले आप सभी से हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाले बेल आइकॉन को ज़रूर दबा देना, ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। और अगर आप भी अपने पितरों से प्रेम करते हो तो comment बॉक्स में जय पितृदेव अवश्य लिखना। और दोस्तों, इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास भी ज़रूर शेयर करना ताकि वह जानकारी से वंचित ना रह पाएँ। चलिए बिना देरी के वीडियो शुरू करते हैं। पहला, नमक का दान। Pitru paksha के दौरान नमक का दान करना बड़ा ही महत्वपूर्ण माना जाता है। इस दौरान नमक का दान आप कर सकते हैं, लेकिन आपको Pitru paksha के दौरान नमक को भूल कर भी नहीं खरीदना चाहिए। इस समय नमक को खरीदना बहुत ही ज़्यादा अशुभ माना जाता है। श्राद्ध शुरू होने से पहले आपको अपने घर में नमक खरीद कर रख लेना चाहिए। Pitru paksha के दौरान नमक खरीदने से हमारा घर लगातार बीमारियों का घर बन जाता है। नंबर दो, सरसों का तेल। अगर आप Pitru paksha के दौरान सरसों का तेल खरीदते हैं तो पितरों के साथ ही शनि देव भी आपसे बहुत ज़्यादा क्रोधित हो जाते हैं। इसलिए गलती से भी आपको सरसों का तेल Pitru paksha के दौरान नहीं खरीदना चाहिए। आप तो जानते ही हैं कि जब शनिदेव किसी से क्रोधित हो जाते हैं तो उस व्यक्ति की क्या दशा कर देते हैं। इसको भी Pitru paksha शुरू होने से पहले ही आपको अपने घर में खरीद कर रख लेना चाहिए। झाड़ू। झाड़ू का संबंध माता लक्ष्मी से माना जाता है। Pitru paksha के दौरान झाड़ू खरीदने से आपको समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। खासकर आपकी आर्थिक स्थिति पर बहुत ही ज़्यादा अशुभ प्रभाव पड़ेगा। इसलिए श्राद्ध पक्ष के दौरान झाड़ू खरीदने की गलती आपको भूल कर भी नहीं करनी चाहिए। नए वस्त्र। Pitru paksha के दौरान नए वस्त्र बिल्कुल भी नहीं खरीदने चाहिए। यह बहुत ही ज़्यादा अशुभ होते हैं। जब हम अपने पितरों को याद करते हैं और सात्विक जीवन जीते हैं तो गलती से भी इस दौरान आपको नए वस्त्र और आभूषण खरीदने से बचना चाहिए। इस अवधि में ज़्यादा साज सज्जा करने के बजाय सात्विक रहने से पितृदेव हमसे बहुत ही ज़्यादा प्रसन्न होते हैं। वाहन भूमि और भवन। Pitru paksha के दौरान वाहन और भूमि भवन इन 16 दिनों में आपको बिल्कुल भी नहीं खरीदना चाहिए। गलती से भी आप ऐसा कर लेते हैं तो इसके गंभीर परिणाम आपको भुगतने पड़ सकते हैं। इस दौरान भूमि या वाहन की खरीदारी करने से फायदे की जगह आपको नुकसान उठाना भी पड़ सकता है। चलिए अब जानते हैं Pitru paksha में किन चीज़ों को खरीदना होता है शुभ। काले तिल। Pitru paksha में काले तिल को बहुत ही ज़्यादा शुभ माना जाता है। ऐसे में इन दिनों में अगर आप काले तिल को खरीद लेते हैं या इसका दान कर देते हैं तो आपको बहुत ही ज़्यादा शुभ परिणाम देखने को मिलते हैं। दूसरा, जीरा। Pitru paksha में जीरे की खरीदारी करना बहुत ही ज़्यादा शुभ होता है। धार्मिक दृष्टि से जीरे को सोना माना जाता है। Pitru paksha में इसे घर लाने से या दान करने से हमारे धन में लगातार वृद्धि होती रहती है। कच्चे चावल। श्राद्ध कर्म में कच्चे चावल का इस्तेमाल किया जाता है। इन्हें चांदी के समान माना जाता है। ऐसे में इन दिनों में चावल घर पर लाना बहुत ही ज़्यादा शुभ होता है। इससे हमारे घर की परेशानियां दूर होती हैं। चमेली का तेल। शास्त्रों के अनुसार कहा जाता है कि अगर पितरों को चमेली का तेल अर्पित किया जाए तो वह इससे तृप्त हो जाते हैं। ऐसे में Pitru paksha के दौरान चमेली के तेल को घर में लाना या दान करना हमारे लिए बहुत ही शुभ परिणाम देने वाला होता है। नए कपड़े। Pitru paksha में जहां खुद के लिए नए कपड़े खरीदने की मनाही की जाती है, वहीं पर पितरों के निमित्त के लिए इस दौरान नए कपड़ों को खरीदना बहुत ही ज़्यादा शुभ माना जाता है, क्योंकि इससे पितृ बहुत ही जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं और आशीर्वाद भी देते हैं और हमारे जीवन में बिगड़े कार्य में हमको सफलता देते हैं। लेकिन ध्यान रखना कि इस दौरान खरीदे गए कपड़ों को ब्राह्मणों को दान कर दें, खुद इस्तेमाल भूल कर भी ना करें। सफ़ेद फूल। पितरों को खुश करने के लिए सफ़ेद फूलों को यूज किया जाता है। ऐसे में अगर Pitru paksha के दौरान घर में सफ़ेद फूल आप लेकर आते हैं तो इससे पूर्वज बहुत ज़्यादा खुश होते हैं और अपना आशीर्वाद आपके ऊपर बनाए रखते हैं और आपके जीवन की तमाम परेशानियों को वह दूर कर देते हैं। दोस्तों, आप सभी को बता दें कि Pitru paksha के इन दिनों में कुछ खास कार्य करने की मनाही होती है, यानी यह कार्य Pitru paksha में करने वर्जित माने जाते हैं। अगर आप गलती से भी इन कार्यों को कर देते हो तो आपसे पितृ नाराज हो जाते हैं, जिससे आपको बुरे परिणामों का सामना करना पड़ सकता है और आपका जीवन दुर्भाग्य में बदल सकता है।
तामसिक चीज़ों का सेवन। Pitru paksha के इन 16 दिनों तक आपको भूलकर भी तामसिक चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए। साथ ही आपको लहसुन, प्याज, मांस, मदिरा और नशे से, धूम्रपान से दूर रहना चाहिए और तन मन शुद्ध रखना चाहिए, नहीं तो आपको पितरों के क्रोध का सामना करना पड़ सकता है। इसके अलावा किसी को अपशब्द भी नहीं कहना चाहिए। साथ ही सट्टा खेलना, किसी के साथ छल कपट करना, इस तरह के कार्य भी नहीं करने चाहिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपसे पितर नाराज हो जाते हैं, जिससे आपको कठिन समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। न करें अपमान। Pitru paksha में आपके दरवाजे पर यदि कोई भी साधु आता है तो आपको उनका अपमान नहीं करना चाहिए। इन लोगों का अपमान करने से आपके पितर आपसे नाराज हो सकते हैं। साथ ही घर की चौखट पर यदि कोई गाय, कुत्ता, भिखारी आता है तो बल्कि आपको उन्हें श्रद्धापूर्वक भोजन कराना चाहिए। पेड़ों के पत्ते, Pitru paksha के इन दिनों में पेड़ों से पत्ते नहीं तोड़ने चाहिए, नहीं तो आपको शुभ परिणाम की जगह अशुभ परिणाम का सामना करना पड़ सकता है। यह Pitru paksha से जुड़ी बहुत ही महत्वपूर्ण बातें हैं। आपको Pitru paksha में इन बातों को बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखना है, जिससे कि आपसे कोई गलती ना हो और आपके Pitru paksha आपसे नाराज ना हो। क्योंकि जब हमारे जीवन में Pitru paksha नाराज हो जाते हैं तो हमें बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। हमारे बने बनाए काम भी बिगड़ने लग जाते हैं। इसलिए आपको बहुत सारी बातों को ध्यान में रखना चाहिए और इन बातों का आपको सच्ची निष्ठा से पालन करना चाहिए। और Pitru paksha में अगर आप हमारे द्वारा बताई गई जानकारी से कुछ भी उपाय करते हैं तो आपको निश्चित ही अपने जीवन में पितृ दोष से मुक्ति मिल जाएगी और आपके जीवन में सदैव संपन्नता बनी रहेगी। तो दोस्तों, आज की वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाले बेल आइकॉन को जरूर दबा लेना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा जरूर शेयर करना ताकि यह वीडियो और भी व्यक्तियों के पास पहुंच सके, जिससे वह भी इस जानकारी का लाभ उठा सकें। और हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपका कोटि-कोटि धन्यवाद।